Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। और यार यहां पर ना आपके पेपर में, हिंदी के पेपर में बोर्ड परीक्षा 2024 में आने वाला सबसे महत्वपूर्ण क्या है, patra lekhan है। जी हाँ, जो आपका पेपर में कैसा patra lekhan आएगा वो ये रहेगा कि किसी बैंक के शाखा प्रबंधक को पुस्तक एक लेखन सामग्री की दुकान खोलने हेतु ऋण प्राप्ति के लिए एक आवेदन पत्र लिखिए। मतलब कि शाखा प्रबंधक को, किसी बैंक के शाखा प्रबंधक को यहाँ पे ऋण मांगने के लिए हम एक पत्र लिखेंगे। अब वो चाहे पेपर में ऋण मांगने के लिए पुस्तक खोलने के लिए दे दे या किसी भी व्यवसाय करने के लिए दे दे, कोई इशू नहीं है, ठीक है ना, कोई इशू नहीं है। आपको क्या करना है, सबसे पहले उसको अच्छे से पढ़ लेना है, क्योंकि आपको इसमें बिना एफर्ट डाले हुए अच्छा नंबर स्कोर हो जाएगा। भाई साहब देखिए, जैसे मान लीजिए आप पढ़ के गए, आप हिंदी में पढ़ के गए ऑब्जेक्टिव, 100 ऑब्जेक्टिव आप तैयार करके गए, 10 ऑब्जेक्टिव आता है और 100% ये भी श्योर नहीं है कि वही ऑब्जेक्टिव पेपर में आ जाएगा। लेकिन patra lekhan, patra lekhan में गारंटी है कि यही patra lekhan आएगा 3-4 में से। वो चाहे ऋण मांगने के लिए हो गया, चाहे सफाई के लिए हो गया, चाहे प्रधानाचार्य के को लिपिक पद पर हो, हो गया, विद्यालय के प्रबंधक को, मतलब कि यही 3-4 फिक्स हैं और उसी में से आएंगे, ठीक है ना। तो इसलिए जो एकदम गारंटी वाला हो, सबसे पहले आप उसे तैयार करने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब देखिए आप कैसे लिखेंगे, कैसे एग्जाम में लिखेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, सेवा में जो भी प्रश्नोत्तर संख्या रहेगा आप डाल देंगे, लिखेंगे सेवा में, सेवा में, फिर कॉमा लगा देंगे। अब सेवा में जहां पे खत्म होगा उसी के जस्ट बगल लिखेंगे नीचे से एक लाइन छोड़ के, शाखा प्रबंधक State Bank of India Handia शाखा। मतलब यहाँ पे शाखा प्रबंधक के लिए लिख रहे हैं किसको, अब चाहे यूनियन बैंक हो, चाहे बैंक ऑफ बड़ौदा हो, चाहे भारतीय स्टेट बैंक हो, चाहे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, मतलब कुछ भी डाल सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ही डालें, ठीक है। अगर आपका ग्रामीण बैंक ऑफ बड़ौदा में है तो आप वही वाला डाल दीजिएगा, यूनियन में है तो यूनियन में, यूको है तो यूको में, पंजाब में तो पंजाब में, जो भी रहे आप डाल देंगे। अब यहाँ पे जरूर नहीं कि आप हंडिया ही शाखा डालिए, भैया कानपुर शाखा, लखनऊ शाखा, बनारस शाखा, प्रयागराज शाखा, जो भी आपका जिला है उस शाखा के अनुसार डाल देंगे। क्लियर है ना? तो आपको ये ध्यान देना है, सेवा में शाखा प्रबंधक भारतीय स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हंडिया शाखा। ठीक है, अब इसके आगे देखिए कैसे लिखेंगे। अब एक चीज और वो हो जाएगा, उसके बाद आपको विषय डालना है। क्या डालना है? विषय डालना है। विषय का मतलब होता है कि आप जब किसी को पत्र लेखन लिख रहे हैं तो आप उसको ये बताएं कि हम सर किसके बारे में पत्र लेखन लिख रहे हैं। तो पुस्तक एवं लेखन सामग्री की दुकान खोलने हेतु ऋण प्राप्त करने के संबंध में पत्र लिख रहे हैं। अगर अगर जो शाखा प्रबंधक है वो नीचे वाला ना पढ़ के केवल यही पढ़ लेगा तो उसको पता चल जाएगा कि हाँ इस बंदे ने केवल इसी के लिए पत्र लेखन लिखा है हमें, तो इसलिए विषय जरूर लिखा जाता है। और विषय आपको लिखना है क्योंकि इस पर आपको नंबर मिलता है। आ, जो आपका नंबर डिवाइड रहता है ना वो फोर प्लस थ्री थ्री पे डिवाइड रहेगा, यानी तीन नंबर का या दो नंबर का आपका विषय ही रहता है। बाकी लिखने का तरीका पर आपको चार नंबर मिलता है, चार से पांच नंबर वो आपके बोर्ड के ऊपर है कितने नंबर का पत्र लेखन पूछता है। हालांकि छह से सात नंबर का ही आपका पत्र लेखन पूछा जाएगा पेपर में। फिर नीचे लिखेंगे महोदय, क्या लिखेंगे? महोदय, ठीक है ना। महोदय के नीचे कॉमा लगाएंगे, फिर यहाँ पे एक लाइन छोड़ के लिखेंगे इसके आगे से ही। अब इसके नीचे से मत लिखिएगा, थोड़ा छोड़ के लिखेंगे। निवेदन है कि मैं एक शिक्षित बेरोजगार युवक हूँ, यानी कि हे महोदय, हे प्रबंधक जी, मैं एक शिक्षित बेरोजगार युवक हूँ, मतलब कि मुझे शिक्षा है, मैंने पढ़ाई किया है, लेकिन नौकरी अभी तक नहीं पाई है। स्वरोजगार है तो मतलब अपने रोजगार के लिए अपने निवास क्षेत्र में पुस्तक एवं लेखन सामग्री की दुकान खोलने का इच्छुक हूँ। यानी कि यहाँ पर बोल रहा है कि आपसे निवे, महोदय निवेदन है कि मैं एक शिक्षित बेरोजगार हूँ और स्वरोजगार मतलब कि अपने रोजगार के लिए अपने निवास क्षेत्र में, यानी कि मैं जहाँ पर रहता हूँ वहाँ पर पुस्तक एवं लेखन सामग्री की दुकान खोलने का इच्छुक हूँ कि मैं अपने गांव शहर में एक दुकान खोलना चाहता हूँ। इस संबंध में आपके बैंक द्वारा जारी सभी दिशा निर्देशों का पालन करते हुए मैंने सभी आवश्यक कागजात का आवेदन पत्र के साथ संलग्न कर दिए हैं। यानी कि आपके बैंक में ये एक गजट निकली थी कि आपके यहाँ बेरोजगारों के लिए स्वरोजगार हेतु ऋण मिल रहा है रोजगार करने के लिए, और मैं इसीलिए आपके बैंक पर मैं आया हूँ ताकि मुझे रोजगार के लिए ऋण मिल सके और मैं उस पैसे से अपना दुकान खोल सकूँ। क्लियर है? अतः आपसे प्रार्थना है कि मेरे आवेदन पत्र पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करते हुए मुझे यथाशीघ्र ऋण प्रदान करने की कृपा करें। मतलब कि आपसे रिक्वेस्ट है कि सर जो मैं यहाँ पे आवेदन पत्र दे रहा हूँ इस पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करें। अब सहानुभूतिपूर्वक मतलब होता है कि किसी के ऊपर आपका दया आना, यानी कि आप हमारे ऊपर दया करिए, क्योंकि मैं वैसे बेरोजगार हूँ और हमारे इस आवेदन पत्र को सहानुभूतिपूर्वक विचार करिए, पत्र पर विचार करिए और मुझे यथाशीघ्र मतलब जल्द ही ऋण प्रदान करने कृपा करें, यानी कि मुझे ऋण दीजिए ताकि मैं अपने स्वरोजगार हेतु एक दुकान खोल सकूं आपके बैंक के द्वारा लिए गए ऋण से। आगे देखिए कैसे लिखेंगे। अब जो भी इन्होंने कागजात लगाया है नीचे लिख देंगे संलग्न। संलग्न में क्या लिख देंगे? सभी आवश्यक कागजातों की प्रमाणित फोटो प्रतिलिपि। फिर नीचे लिख देंगे भवदीव अ बस। क्या लिख देंगे? अ बस। बस। अब कहें गुरुजी यहाँ पे अपना नाम भी लिख सकते हैं का? अरे करेजा काहे बरे लिखबा अपन नाम बताओ। अच्छा पेपरवा में ध्यान ना आए अपन नाम लिखे बरे, कहीं पर भी आपको अपना नाम नहीं लिखना है, बल्कि अ बस करके ही क्या करना है, डिनोट करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो मैं आपको टिप्स ये तरीका मैं बताया हूँ लिखने का, आप यही लोग, आप यही लोग फॉलो करिएगा, पूरा नंबर पाए, क्योंकि ये मैं बोर्ड की कॉपी से ही आपको बता रहा हूँ पूरा पूरा कैसे सॉल्व किया गया, कैसे लिखा गया है। तो ये है पत्र लेखन, और ये पत्र लेखन तैयार कर लीजिएगा। लिखने का तरीका भी मैंने इसमें बता दिया आपको, हर एक पॉइंट को कवर करवा दिया है। अगर कोई भी दिक्कत है कहीं से भी तो आप कमेंट कर दीजिएगा ताकि मैं उसका निवारण कर पाऊँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।